आज मैं आप सभी के साथ रोहतक की फेमस तपस्या का पराठा की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। बिल्कुल ढाबा स्टाइल बनाएंगे और इस पराठा को फुले फुले कैसे बनाना है इसका वो सीक्रेट तरीका भी आज मैं शेयर करने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, ढाबा वाले के हर राज मैं इसमें शेयर करूँगी इस वीडियो में। इससे आपके पराठे फुले फुले और परफेक्ट बनेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Welcome back to anshu का pakwan। मैंने यहाँ पे ले लिया है होल wheat flour, गेहूँ का आटा हमें ले लेना है। तो जितना आप बनाना चाहते हैं उतना गेहूं का आटा यहाँ पे आप ले सकते हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक और एक पिंच हल्दी का पाउडर डालूंगी। तो चलिए एक पिंच मैंने हल्दी का पाउडर भी डाल लिया है। इसमें आप ऑयल या घी किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे घी डाल लिया है दो चम्मच और इसे डालने के बाद अच्छी तरह से हाथों से हमें मिक्स कर लेना है, बिल्कुल अच्छे से मसल लेना है। देखिए, और वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा फ्रेंड्स, वो सीक्रेट तरीका भी मैं शेयर करूंगी। जैसे तपस्या का पराठा बनता है ना, रोहतक का फेमस है ये तपस्या का पराठा, और इसे बनाना बहुत ही आसान है। बस फ़र्क इतना है कि हम लोग घर में बनाएंगे तो घर में थोड़ा साइज़ में ये छोटा होगा, तपस्या का पराठा इससे कई गुना ज़्यादा बड़ा होता है। तो चलिए बातों ही बातों में आटा भी हमारा बन करके तैयार हो चुका है। हमें डो लगा लेना है नॉर्मल पानी के साथ, और डो हमें ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है और न ज़्यादा हार्ड, बिल्कुल इसी तरह का हमें डो बना करके तैयार करना है। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा इस पराठा को बनाते समय। अब हाथों को ऑयल या घी किसी भी चीज़ से ग्रीस करने के बाद आटा के ऊपर इस तरह से हमें लगा लेना है। और अब मैं इसे कवर करके जब तक के लिए साइड में रख दूंगी। तो चलिए मैं इसे कवर करती हूँ, साइड में रख देना है। नेक्स्ट स्टेप देखिए, मैंने यहाँ पे ले लिया है उबले हुए आलू। तो चार मैंने उबले हुए आलू का इस्तेमाल किया है और आलू को हमें बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडा होने देना है। जब आलू को आप बॉईल करें तो आलू को अच्छी तरह से आप यहाँ पे ठंडा कर लीजिएगा, उसके बाद ही इस रेसिपी को आप बनाइएगा। तो आलू को हमें छील लेना है, पील कर लेना है। तो डेढ़ कप पानी डाल करके मैंने मीडियम फ्लेम पे आलू को रखा था तीन सीटी आने तक। तो चलिए आलू को मैंने इस तरह से पील करने के बाद इसे हाथों से तोड़ने के बाद मैसर की मदद से मैश कर ले रही हूँ। आप चाहे तो ग्रेटर की मदद ले सकते हैं, उससे भी आप ग्रेट कर सकते हैं, पर इसमें कोई गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। तो अच्छी तरह से आलू को आप मैश कीजिएगा। तो चलिए आलू की स्टफिंग हमारी बन चुकी है। कुछ स्पाइसेस डालते हैं। इसमें हमें स्वाद के अनुसार नमक डाल लेना है। थोड़ी सी मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर भी डाल ले रही हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पे डाल लेना है ब्लैक पेपर पाउडर। और अब मैं यहाँ पे डाल ले रही हूँ लाल मिर्च। बस सूखी लाल मिर्च को मैंने कूट करके डाल दिया है, दरदरा कूट कर। आप चाहे तो यहाँ पे पाउडर भी डाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पे इसका अच्छा सा टेस्ट आने के लिए इसमें डाल ले रही हूँ एक चम्मच ड्राई मैंगो पाउडर। अगर आपके पास ड्राई मैंगो पाउडर ना हो तो आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। इसमें हमें हाफ टी स्पून डाल लेना है अजवाइन और कलौंजी को क्रश करके, बहुत ही ज़बरदस्त स्वाद आएगा फ्रेंड्स। इस तरह से डाल लेने के बाद अब वो सीक्रेट तरीका देखिए। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है भुना हुआ चना का सत्तू। तो हमें यहाँ पे भुने हुए चना के सत्तू को डालना है। बहुत सारे लोग जब इसकी स्टफिंग तैयार करते हैं ना आलू के पराठे की, तो उनकी पराठे कई बार बह जाते हैं, मतलब कि निकल जाते हैं फ्रेंड्स स्टफिंग, और वो सही से फूले फूले भी नहीं बनते, उन्हें बहुत परेशानी होती है बनाने में। तो मैं इस तरह से आप सभी के साथ ये सीक्रेट तरीके के साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी लेती हूँ बिल्कुल ढाबा स्टाइल आपके फूले फूले पराठे बनेंगे। इसी तरह से ढाबा में बनाते हैं पराठे। अगर आपके पास भुना हुआ चना का सत्तू ना हो तो घबराइएगा मत, आप एक से दो चम्मच बेसन को भून लीजिएगा, ड्राई रोस्ट कर लीजिएगा, उसके बाद इसमें डाल करके मिक्स कर लीजिएगा। तो चलिए स्टफिंग हमारी बन करके तैयार हो चुकी है आलू को। और हाथों में हमें यहाँ पे कर लेना है ग्रीस ऑयल या घी, किसी भी चीज़ को लगा लीजिएगा हाथों पे। और अब हमें आलू वाली स्टफिंग से छोटे छोटे बॉल्स तोड़ लेने हैं। तो जितना बड़ा आप पराठा बनाइएगा उस हिसाब से आप यहाँ पे बॉल्स को रेडी कीजिएगा। तो मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ का पराठा बनाने वाली हूँ, तो बिल्कुल इसी साइज़ का मैं यहाँ पे बॉल को तैयार कर लूँगी। तो चलिए पहले मैं यहाँ पे सारे बॉल्स को बना करके तैयार कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप सभी को मेरी मेहनत और मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगती हो तो मुझे सपोर्ट करते रहिएगा फ्रेंड्स। ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को लाइक और फ्रेंड ग्रुप्स में शेयर भी कीजिएगा, और मेरे वीडियो पे नए हैं मेरे चैनल पे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलिए अब मैं यहाँ पे कवर हटा लेती हूँ। देखिए आटा भी बिल्कुल परफेक्ट है हमारा। अब हमें क्या करना है, हाथों से अच्छे से आटा को फिर से एक बार मसल लेना है, बिल्कुल अच्छी तरह से एक बार और आप इसे मसल लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे मैंने आटा को अच्छे से मसल लिया है। अब आटा भी हमारा रेडी है। अब चलिए इसमें से भी मैं बॉल्स तोड़ लेती हूँ। तो सूखा आटा लगा लीजिएगा हाथों में, और उसके बाद हमें यहाँ पे देखिए मीडियम साइज़ का मैं बना रही हूँ ना, तो मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ का ही बॉल्स तैयार करूँगी। बिल्कुल इसी तरह से हथेलियों पे रखना है और गोल गोल बना लेना है। अब मैं इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगा ली हूँ। अब इसको देखिए बनाने का वो सीक्रेट तरीका भी शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स, कैसे हमें पराठा बनाना है तभी हमारे पराठा की स्टफिंग बाहर नहीं आएगी। बिल्कुल इसी तरह से बिल्कुल बिना स्किप किए हुए वीडियो को देखिएगा और जैसे मैं अभी आपको बता रही हूँ बिल्कुल उसी तरह से बनाइएगा। उंगली के किनारे पार्ट में हमें पतला रखना है, बिल्कुल इस तरह से उंगलियों की सहायता से किनारे वाले इस पार्ट को आप पतला रख सकते हैं और बीच में हमें पतला नहीं करना है, इस बात का आप जरूर डाल ध्यान रखिएगा। स्टफिंग डालने के बाद हमें बिल्कुल मोमोज जैसा इसका शेप दे देना है। देखिए मोमोज वगैरह जैसे आप लोग बनाते होंगे उसी तरह से ऊपर जो एक्स्ट्रा आटा का पार्ट बचा ना उसे मैं तोड़ करके हटा दी हूँ। आप चाहे तो इसके साथ भी आप इसे रहने दे सकते हैं। और बिल्कुल इस तरह से हमें देखिए फ्लैट कर लेना है, हथेलियों पे रखिए और हल्के हाथों से हमें यहाँ पे दबा लेना है बिल्कुल इस तरह से। चलिए मैं दूसरा भी आपको एक बार और दिखा देती हूँ बना करके, इसके अंदर स्टफिंग डाल करके, ताकि आप सभी को कोई परेशानी नहीं हो फ्रेंड्स मेरी वीडियो को देखने के बाद बनाने में रेसिपी। तो इस तरह से आप ज़रूर बनाइएगा। अगर मेरी रेसिपी बनाने में या समझने में आप सभी को कोई दिक्कत आती हो तो मुझसे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर पूछिएगा फ्रेंड्स, मैं आपकी हर समस्या को समाधान ज़रूर करूँगी। तो इस तरह से हमें देखिए कर लेना है गोल गोल और हथेलियों पे डालना है और बस इस तरह से हमें फ्लैट कर लेना है। तो चलिए अब मैं इसे बेल लेती हूँ। किसी भी सरफेस पे आप डालकर बेल सकते हैं। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे सूखा आटा लगा लिया है और हल्के हाथों से हमें बेलन की मदद से इसे बेलना है। तो तपस्या का पराठा काफ़ी बड़ा होता है फ्रेंड्स, तो मैं यहाँ पे चकले पे बेल रही हूँ। तो मैं मीडियम साइज़ का ही पराठा बना रही हूँ, मैं ज़्यादा बड़ा नहीं बना रही हूँ, पर मैं इसे पतला बेलूँगी बिल्कुल इस तरह से। आप देखिए बिल्कुल इसी तरह से मैं आपको इसकी थिकनेस दिखाती हूँ। देखिए, देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, बिल्कुल रोटी जैसा मैंने इसे पतला बेल लिया है, फिर भी ये पराठा हमारा फुला फुला बन करके तैयार होगा। इस तरीका से ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए अब मैं यहाँ पे तवा को गर्म करने के लिए पहले ही रख दी थी। जब तवा गर्म हो जाए तो फ्लेम को आप यहाँ पे मीडियम कर दीजिएगा और यहाँ पे डालने के बाद पराठा को हमें उलटते पलटते हुए सेकना है। तो चलिए अब मैं एक बार इसे दूसरी साइड से पलट लेती हूँ। फ्लेम को आपको मीडियम रखना है, बिल्कुल लो या हाई नहीं रखिएगा। देखिए अपोजिट साइड मैंने पलट लिया है, ऊपर से देख सकते हैं थोड़ा सा ये वाइट वाइट सा हो रहा है फ्रेंड्स। जैसे रोटी बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से बनाइएगा। ये पराठा हंड्रेड परसेंट आपका फुला फुला बनेगा और स्टफिंग भी आप देख रहे हैं कहीं से भी नहीं निकला है, साइड से, ऊपर से, नीचे से, किधर किसी भी साइड से हमारे पराठा की स्टफिंग नहीं बाहर आई है। तो इस टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ आप ज़रूर बनाइएगा। ऊपर से हमें बटर लगा लेना है, बटर, ऑयल, घी, किसी भी चीज़ के साथ आप यहाँ पे पराठा बना करके तैयार कर सकते हैं। पर aloo ka Paratha जब बनता है फ्रेंड्स तो बटर के साथ बनाइएगा, ज़बरदस्त स्वाद आएगा, या फिर आप घी के साथ बनाइएगा। देखिए क्या मस्त हमारा पराठा फूला हुआ है, देख रहे हैं फ्रेंड्स। देखिए आपको मैं और पास से दिखा रही हूँ, देख सकते हैं फ्रेंड्स पराठा है ना कितना मस्त फूला फूला बनेगा। बिल्कुल इसी तरह से बनाइएगा फ्रेंड्स, आपका पराठा फूला फूला भी बनेगा और ये इसकी स्टफिंग कहीं से भी बाहर भी नहीं आएगी। तो चलिए इस तरह से मैं इसे अब एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। दूसरा भी मैं आपको एक बना करके दिखा देती हूँ ताकि आप सभी को कंफ्यूजन ना हो। तो चलिए इसे भी मैंने डाल लिया है तवा पे और उलटते पलटते हुए इसके ऊपर भी हमें बटर लगा करके अच्छी तरह से सेक लेना है। तो चलिए अब मैं इसे पलट लेती हूँ और इसके ऊपर से मैं फिर से बटर लगा ले रही हूँ। देखिए क्या मस्त हमारा पराठा फूल कर बन चुका है फ्रेंड्स। तो इस तरह से बनाइएगा, आप सभी के लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। तो चलिए इस सभी पराठा को बना करके हमें कर लेना है ready. Super soft super tasty हमारा aloo ka Paratha बन करके तैयार हो चुका है। अब इसके ऊपर बटर तो ज़रूर डालिएगा और सबसे बड़ी बात इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिएगा। अब आप इसे दही के साथ सर्व कीजिए या फिर रायते के साथ या फिर लस्सी के साथ। बिल्कुल इस तरह से ये पराठा बनाकर तैयार कीजिएगा फ्रेंड्स। चलिए मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।